जी हाँ जी, Bijali Mahadev पहुंच गया हूँ। और दर्शन तो हालांकि मैं कल ही पहुंच गया था और दर्शन भी कर लिया था। आपको यार यहाँ पे आया ना, मेरी थकान है यार पूरी की पूरी दूर हो गई है। आप देख सकते हो कितना खूबसूरत है भाई। आप लोगों ने भी दर्शन कर लेना है, मैंने भी दर्शन कराने के बाद लगता है कि सन्यासी भी बहुत आते हैं यहाँ पे, तपस्या करते हैं तीन महीने तक लगातार। ये जो ये रंग बिरंगी के बादलें हो जाती हैं यहाँ पे इसमें, ये देख रहे हो ये सब, वो देखो यार वहाँ पे बर्फ़ पड़ी है, ये सब बर्फ़ है, ये सब बर्फ़ है यहाँ से लेकर वहाँ तक। यहाँ पे आते ही अद्भुत ही एक नज़ारा होता है कि कहने से भी नहीं क्या होता। वो देखो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत ये जगह है, देख सकते हो घास कितना खूबसूरत है। अरे भाई दस रुपये मिला मुझे, ये देख सकते हो आप। चलो मेरे उसमें था तो मुझे मिल गया। क्या कुछ खा पी लेंगे हम भी। और ये देख सकते हो <laughs> नहीं यार भगवान के दर्शन में चढ़ा दूंगा, ये इससे कुछ नहीं होता, किसी का गिरा होगा तो मिल जाएगा ऐसे मेरे ख्याल से। चलते चलते आज तो यार मेरा दिन ही सही हो गया। फिर इसके रहस्य के बारे में भी आपको बताऊंगा और अपने सामान का सुरक्षा स्वयं करें। भाई कैसा है, सुस्ती पड़ गई है उन लोगों की यार, सही बात है, ऐसी धूप ही है ये कि यार सुस्ती पड़ ही जाती है, जो नहीं भी जिसको नहीं पड़ता उसको भी पड़ ही जाता है। सो गया है, मुझे भी सोने का मन कर रहा है, तो खाया भी नहीं है इस कारण मुझे लगता है कि सुस्ती भी पड़ गया है ना। बाइक नहीं चल रहा है पता नहीं क्यों, इसका क्या चक्कर है, ये कनेक्ट नहीं हो रहा है आजकल। इसमें का जो वो था ना, क्या कहते हैं वो जो क्लाउड, मतलब उसका क्या कहते हैं उसको यार, वो पता नहीं किधर गिर गया है, उड़ गया हवा में।
Bijali Mahadev, हर एक बारह साल में girti hai bijali. देश के प्रमुख शिव मंदिर में से एक bijali Mahadev का मंदिर himachal pradesh के कुल्लू में तकरीबन दो हज़ार चार सौ साठ मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। मान्यता है कि इस मंदिर में हरे हर बारह साल में एक बार बिजली girti है, जिसके चलते शिवलिंग टूट जाता है। आकाशीय बिजली गिरने के यह घटना कैमरे में भी कैद हो चुका है, जिसे देखकर लोग आश्चर्यचकित हो जाते हैं। Bijali Mahadev पर आखिर बिजली क्यों गिरता है, इसे लेकर आज तक रहस्य बना हुआ है। Bijali Mahadev से जुड़ा कथा। मान्यता है कि यहाँ पर कई हजार साल कुलांत नामक का एक दैत्य रहा करता था। अजगर की तरह दिखने वाला इस दैत्य ने जब व्यास नदी के प्रवाह को रोककर घाटी को जलमग्न करना चाहा, तब भगवान शिव ने अपनी त्रिशूल से उसका वध कर दिया। मान्यता है कि शिव के द्वारा वध करने के बाद कुलांत का शरीर एक पहाड़ में परिवर्तित हो गया, जिसके बाद भगवान शिव ने इंद्रदेव इस दैत्य इंद्रदेव से कहा, इस दैत्य पर हर एक बारह साल के बाद आकाशीय बिजली गिरना गिरने गिराने का आदेश दिया, जिसके बाद आज तक हर बारह साल में ये चमत्कारी घटना घटती चली आ रही है। से जुड़ता है शिवलिंग। Bijali Mahadev मंदिर में एक बारह साल में आसमानी बिजली गिरने के बाद जब शिवलिंग टूट जाता है तो सवाल उठता है कि आखिर शिव भक्त वहां पर पूजने किसको जाते हैं, पूजा करते हैं इसको। दरअसल शिव भक्त उस शिवलिंग की ही पूजा करते हैं जिसके टूटने की घटना के बाद मंदिर का पुजारी मक्खन से दोबारा जोड़कर स्थापित कर देता है। मक्खन से जोड़कर दोबारा स्थापित किए जाने जाने के कारण स्थानीय लोग इसे मक्खन महादेव के नाम से भी बुलाते हैं। Bijali Mahadev की महिमा। आश्चर्यजनक रूप से हर बारह साल बाद बिजली गिरने से यहाँ पर स्थित शिव जहाँ टूट जाता है, वहीं इस क्षेत्र में रहने वाले लोगों को कोई नुकसान नहीं पहुँचता है। लोगों का मानना है कि जिस तरह जिस तरह भगवान शिव ने विष पीकर प्राणियों की रक्षा और नीलकंठ कहलाए, कुछ वैसे ही यहाँ पर स्वयं अपने ऊपर आसमानी बिजली सहकर bijali Mahadev का नाम से पूजे जाते हैं।
मैंने पीछे मोड़ के देखा तब शिव जी ने यहीं पे त्रिशूल मार डाला। तो ये जहाँ पे मैं बैठा हूँ ये कुलांत का सिर है, ये कुलांत का राक्षस है, सॉरी कुलांत का ये न तो। और भाई क्या हाल चाल है तुम्हारे, मजे में हो रही है चढ़ाई? यस, काम धाम नहीं होगा है ना?
ऐज कर रहे हो हैं, मुंह लुका रहा है अगला। चलो कोई बात नहीं। कुल्लू इस जगह का नाम क्यों पड़ा? कुल्लू इसी क्यों नाम पड़ा? क्योंकि कुलांत के नाम पे ही कुल्लू इस जगह का नाम पड़ा, कुल्लू डिस्ट्रिक्ट, ठीक है ना। पर्यटक भी आते हैं, क्यों? क्योंकि महादेव के दर्शन करने, ऊपर से ये फेमस भी है क्योंकि यार ये जो जगह है ना बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। यहाँ पे आप आओगे तो यार एक दिन तो रहना का मतलब एक दिन ही दस दिन जरूर रहने को यार कहोगे कि नहीं यार। हवाई क्षेत्र जहाँ पे प्लेन प्लेन उतरता है, ठीक है, आपको दिखाता हूँ। सो मेरे ख्याल से आप लोगों ने देख लिया होगा। अब चढ़ाई करने की बारी है, अब चढ़ जाएं तो ठीक है, नहीं चढ़े तो चढ़ना तो है ही है।